हेलो एवरीवन, जय हिंद। यदि आप भूतपूर्व सैनिक, एक सर्विसमैन है तो आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में फ्रेंड्स आपको OROP-2 से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूं, लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ बेल का आइकन को दबा दीजिए फ्रेंड्स। तो देखते हैं आइए क्या है न्यूज़। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए न्यूज़ निकल करके आ रही है। यदि आप एक सर्विसमैन हैं और आपको जॉब की तलाश है तो defence institute of advance technology में हमारे जितने भी ईएसएम है उनके लिए स्पेशल यहाँ पर आरक्षण, यहाँ पर जो है रिजर्वेशन यहाँ पर दिया जा रहा है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये नॉन टीचिंग जॉब है जो कि पुणे में यहाँ पर रहने वाली है। इसका सेवन CPC के हिसाब से कितना पेमेंट यहाँ पर बनने वाला है सारा डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप इसको ध्यान से देख सकते हैं और इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावे आपको बता दूं कि यहाँ 30 तारीख को, जी हाँ 30 तारीख को हल्ला बोल होने वाला है, क्योंकि आपको पता है कि जितने भी हमारे फैमिली पेंशनर हैं और गैलेंट्री अवार्डी हैं उनको 30 अप्रैल तक यहाँ पर पेमेंट सारा कर देना था, लेकिन सरकार के द्वारा अभी तक पेमेंट नहीं किया गया। तो इसी के लिए जो है 30 तारीख को, 30 मई को यहाँ पर हल्ला बोल होने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लेटर सामने निकल करके आ रहा है कि एक फैमिली पेंशनर के द्वारा यहाँ पर एक रिक्वेस्ट डाली गई थी OROP-2 के रिगार्ड में, और यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा स्टाम्प मोहर लगा करके यहाँ पर रिप्लाई किया गया है। और 30 तारीख को जो हल्ला बोल होगा उसी में फाइनल होगा, क्योंकि जितने भी हमारे एक सर्विसमैन है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अभियान चला चुके हैं, जैसे कि पोस्ट कार्ड अभियान, धरना प्रदर्शन सभी कुछ कर चुके हैं। तो अब 30 तारीख का इंतजार है, 30 तारीख के बाद ही जो है हमें पता चल पाएगा कि हमारा पेमेंट कब मिलने वाला है। उसके अलावे हमारे बहुत सारे एक सर्विसमैन पूछ रहे थे कि जो हमारा चाइल्ड वेलफेयर का जो है रिबर्समेंट है वो किस प्रकार से कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार का जो है एक फॉर्म है, इस फॉर्म को आपको भरना होगा, अपना पूरा नाम, रैंक सब कुछ यहाँ पर डेट वेट डाल करके इसको अप्लाई करना होगा। तो इसको अप्लाई करने से फ्रेंड्स आपका यहाँ रीइम्बर्समेंट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। उसके अलावे यहाँ पर देख सकते हैं ये जो तेलंगाना स्टेट है उसके द्वारा यहाँ एक सर्विसमैन के लिए काफ़ी अच्छी यहाँ पर स्कीम लाई गई है। यहाँ आप देख सकते हैं इनके द्वारा यहाँ पर साफ-साफ यहाँ पर एक नोटिस निकाला गया है ट्रांसपोर्ट रोड बिल्डिंग डिपार्टमेंट की तरफ से। यहाँ पर बताया गया है कि one time exemption of re registration charge, re registration जो चार्ज होता है व्हीकल्स में वो यहाँ पर नहीं लगने वाला। साथ ही साथ लाइफ जो टैक्स लगता है, लाइफ टैक्स, उसमें भी आपको यहाँ पर छूट मिलेगी। केवल शर्त यही है कि जो पर्सनल आपका व्हीकल होना चाहिए own by retired defence personnel, widows of serving arm force personnel, यानी आपका खुद का ये जो होना चाहिए व्हीकल, गाड़ी, मोटर जो भी होना चाहिए वो आपके नाम पे होना चाहिए, या फिर यदि कोई विडो है तो उसके नाम पे होना चाहिए। तो फ्रेंड्स फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। यदि कोई और इन्फॉर्मेशन मिलती है तो सबसे पहले आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। जय हिंद।